कि सारा शहर मुझे लॉइन के नाम से जानता है लेकिन एक बात मत भूलिएगा DSP सहब कि सारा शहर मुझे लॉइन के नाम से जानता है और इस शहर में मेरी हैसित वही है जो जंकल में एक शेयर की होती है साल 1976 में रिलीज हुई फिल्म काली चरन का ये डायलोग सुनकर आज भी अभीनेता अजीत खान याद आते हैं ये वो दोर था जब हीरो और विलन बराबर की टक्कर में हुआ करते थे तब तक विलन का रूप बदल चुका था ना ही उसके गले रुमाल बंदा होता था और ना ही उसके बिखरे बाल होते थे अजीत सहाब के बोलने का अंदाज ऐसा था कि लोग उन्हें देख कर बस वाह वाह कहते रहते थे लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि आपके ये बहतरीन एक्टर आज कहां और किस हाल में है नहीं ना तो कोई बात नहीं आज हम आपको इनके आज से रुबरू करवाने वाले हैं हिंदी सिनेमा को शायद पहली बार एक ऐसा विलन मिला था जो काफी सौम में और परभाव शालिट ढंग से विलन के किर्दार को फिल्मी परदे पर जीवित कर देता था अजीद का असली नाम हामिद अली खान था जो पचपन से ही एक एक्टर बनना चाहते थे और इसी का सपना लिए वो घर से भाग कर मुंबई आ गए थे अजीद पर अपने इस सपने को पूरा करने का जनून इस कदर सवार था कि उन्होंने अपनी किताबों तक को बेश डाली थी 1940 में उन्होंने अपने फिल्मी सफर की शुरुवात की कुछ समय तक उन्होंने बतोर हीरो फिल्मों में काम किया लेकिन वो फ्लोप रहे इसके बाद उन्होंने फिल्मों में विल्मी की भूमी का निभाना शुरू कर दिया विल्म के तोर पर ना सिर्फ उनके किरदार को सराहा गया बलकि उनके कई डायलोग और वन लाइनर जबरदस्थ हिट हुए आज भी जब अजीत के नाम का जिक्र होता है तो अनायास ही, मोना डालिंग, लिली डॉंट बी सिली और लोएन जैसे डायलोग जुबा पर आ जाते हैं अजीत ने विलेन और उसकी किरदार की ऐसी परिभाशा और लुक गड़ा जो हमेशा के लिए हिंदी सिनेमा के इतिहास में दर्ज हो गया है मुंबई आने के बाद अजीत का कोई ठोश्टिकाना नहीं था, काफी वक्त तक तो उन्हें सिमिंट के बने पाइपों में रहना पड़ा, जिन्हें नालों में इस्तिमाल किया जाता है उन दिनों लोकल एरिया के गुंडे उन पाइपों में रहने वाले लोगों से भी हफता वसूली करते थे और जो भी पैसा देता था उसे ही उन पाइपों में रहने की इजाजत मिलती एक दिन एक लोकल गुंडे ने अजीद से भी पैसे वसूलने चाहे अजीद ने मना कर दिया और उस लोकल गुंडे की जम कर धुलाई की उसके अगले दिन से अजीत खुद लोकल गुंडे बन गए इसका असर ये हुआ कि उन्हें खाना पीना मुफ्त मिलने लगा और रहने का भी बंदोबस्त हो गया डर की वजह से कोई भी उनसे पैसे नहीं लेता था अजीत ने 200 से ज्यादा फिल्मों में काम किया नास्तिक, मुगले आ आजम, नया दोर और मिलन जैसी फिल्मों को अजीत ने अपने किर्दार से सजाया लेकिन अगर बात करें इनके आज के बारे में तो आपको बता दें कि आज ही अभीनेता हमारे बीच नहीं है जी हाँ दोस्तो 22 अक्टूबर 1998 में अजीत ने हैदराबाद में अंतिम सांस ली बॉलिवुड में उनके योगदान को अभी भुलाया नहीं जा सकता भले ही ये आज हमारे बीच ना हो लेकिन इनके द्वारा किया अभी ने आज भी लोगों द्वारा याद किया जाता है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखें बाई बाई